गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। अच्छा, तो आज डेट कितनी है स्टूडेंट्स? डेट है सेवन अप्रैल 2020, ठीक है। और डे क्या है आज? डे है ट्यूसडे। अच्छा, तो हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं english grammar, ठीक है। कौन सी क्लास की english grammar कर रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं इंग्लिश क्लास फिफ्थ लेवल की english grammar पढ़ रहे हैं, ठीक है। चैप्टर वन चल रहा है हमारा। चैप्टर वन का क्या नाम मैंने लिखवाया था सब बच्चों को? articles. articles चल रहा है, ठीक है। और टॉपिक क्या चल रहा है हमारा? डेफिनेट आर्टिकल। और डेफिनेट आर्टिकल कौन सा होता है? द, ठीक है। चलो देखते हैं, हम पढ़ रहे हैं कि द कहाँ कहाँ लगेगा, ठीक है। अच्छा, तो द रूल नंबर टू आ गया है, ठीक है। रूल नंबर वन कर चुके हैं हम, आज हम पढ़ेंगे रूल नंबर टू, ठीक है। देखो जरा, द को कहाँ कहाँ और कहाँ कहाँ लगाते हैं? द को लगाते हैं उन इन पीपल और ऑब्जेक्ट लगाते हैं जो कि, जो कि यूनिक होते हैं, ठीक है। अच्छा, देखते हैं, एक एग्जांपल लेते हैं कौन से जो है ऑब्जेक्ट जो पीपल यूनिक है, ठीक है। अच्छा, यहाँ एग्जांपल लिखा हुआ है sun shines in dash sky. ये उनसे सन और ये स्काई है, ये यूनिक है। यूनिक कैसी है? ये इकलौता सन है हमारे पास और स्काई भी इकलौता ही है, ठीक है। जो हमारे इन्वायरमेंट में जो स्काई है वो इकलौता ही है, ठीक है। मीनिंग इकलौता मीनिंग यूनिक, ठीक है। अच्छा, तो यूनिक है तो इसके साथ क्या लगा देंगे हम? इन सब के साथ क्या लगा देंगे? द। सन भी इकलौता ही हमारे पास, ठीक है, यूनिक है, ठीक है। तो इसके आ-, आगे लगा लगा दिया मैंने द, ठीक है। The sun shines in the sky, वो स्काई के साथ भी क्या लगेगा? द, ठीक है। जहाँ पर भी सन लिख-, दिखा तो वहाँ पर हमने क्या लगा देना है? द लगा देना है, ठीक है। यहाँ पर स्काई दिखा उस पर वहाँ पर भी द लगा सकते हैं, ठीक है। तो स्काई भी एक लौता ही है, ठीक है, यूनिक है एक तरह का, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट पढ़ते हैं अर्थ। नेक्स्ट है बी सेंटेंस है ये, ठीक है। Earth moves around the sun. Sun के साथ तो मैंने बोला ही है कि द लगाना है, ठीक है। अर्थ के साथ भी क्या करना है? द लगाना है। क्यों? अर्थ भी एक यूनिक ही है। क्यों यूनिक है? क्योंकि एक ऐसी चीज़ है अर्थ जहाँ पर लाइफ एग्जिस्ट करती है, ठीक है। अच्छा, तो इसमें हम लगाएंगे द, अर्थ के साथ लगा दिया हमने द, ठीक है। और इस सन के साथ भी लगा देते हैं द यहाँ पर, ठीक है।
यहाँ लगा दिया हमने the T H E the ठीक है, ये लिख दिया द ठीक है। चलो नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं अब हम। नेक्स्ट सेंटेंस में क्या है? Dash moon is round today ठीक है। अच्छा आ गया सेंटेंस में क्या आ गया? मून ठीक है, क्या आ गया? मून आ गया, ठीक है। तो मून क्या है आज? राउंड है, ठीक है। राउंड का मीनिंग गोल है पूरा मून, ठीक है। गोल है, इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें ये फ़र्क पड़ता है मून के साथ हमने क्या लगाना है। मून के इकलौता मून है, यूनिक है ये, ठीक है, ठीक है। तो यूनिक वर्ड्स के साथ हम क्या लगाते हैं? द, ठीक है। यहाँ लगा देंगे द, ठीक है, T H E the, the moon is round today, ठीक है, ऐसे, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं, वर्ल्ड इज ब्यूटीफुल, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस में लिखे वर्ल्ड इज ब्यूटीफुल। अच्छा तो हमें द के साथ भी क्या लगाना है? द, वर्ल्ड के साथ क्या लगाना है? द लगाना है, ठीक है। वर्ल्ड के साथ क्या लगाना है? वर्ल्ड जो लिखे है वर्ल्ड इज ब्यूटीफुल, वर्ल्ड के साथ लगाना है हमने द, ठीक है, ये लिख दिया हमने द, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट सेंटेंस में पढ़ते हैं, यू, ये क्या लिखा हुआ है? You can go anywhere in dash world, ठीक है। अच्छा तो इसमें क्या लिखा हुआ है? You can go anywhere in dash world, ठीक है। वर्ल्ड आ गया, वर्ल्ड वर्ड आ गया, वर्ल्ड, ठीक है, दुनिया, ठीक है, दुनिया के वर्ल्ड का मीनिंग है दुनिया, ठीक है। तो इसमें क्या लगाना है? The world, you can go anywhere in the world, ठीक है, ठीक है, ये लगा दिया हमने द, ठीक है, यहाँ पर द लगा दिया। अच्छा नेक्स्ट सेंटेंस आ गया, sun rose at six seventeen this morning, ठीक है। ये उसे रोज लिखा है, ये रोज रोज फ्लावर वाला रोज नहीं है, ये रोज है second form of the verb rise की, सनराइज दिखते ना है ना, सन रोज लिखा है इन्होंने, एक बीत चुके हुए समय की बात कर रहे हैं, ठीक है। ये इसके अंदर हमने सेंटेंस में नहीं जाना, हमें ये देखना है कि ये लिखा हुआ है सन, ठीक है, सन एक लौता सन है, ठीक है, यूनिक है, तो इसके साथ हमने क्या लगाना है? द, ठीक है। सेंटेंस की वो जो सेकंड फॉर्म जो बाद में वो डिस्कस करेंगे, ठीक है, वो, वो टेंस जब करेंगे तब डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी हम क्या कर रहे हैं डिस्कशन कि द कहाँ लगना है, ठीक है। द ये लगा दी मैंने द, ठीक है। ओ ये क्या लगा दिया, ये क्या हो गया, ये लिख देते हैं द, हाँ ये द लिख दिया मैंने, ठीक है, ये लिख दिया द, ठीक है। The sun rose at six seventeen this morning, ठीक है। अच्छा ये रूल नंबर टू यहाँ पर ख़त्म हो गया। रूल नंबर टू ये था कि यूनिक चीज़ों के साथ हम द लगाते हैं, ठीक है। और ये सब बच्चों ने समझ समझ के अपनी नोटबुक में उतारना है, ठीक है। Okay students, thank you students, have a nice day students.